ग्रमंती डॉक्टर नरोता मिश्रा ने राहुल गांधी की भारा जोड़ो यात्रा पर निशाना साथते हुए कहा कि पता नहीं किस तरह की भारा जोड़ो यात्रा में वे निकले हैं। रहुल गांधी ने हिंदू और हिंदुत को राजस्थान में परिभाशित करने की कोशिश की थी। कॉंग्रेस नेताओं को गीता में जिहाद हिंदू संगठनों में आतंगवादी और हिंदू शब्द गंदा लगता है। रहुल गांधी इस पश्ट करें कि वो किस हिंदुत की तरफ हैं। रहुल गांधी को इसके लिए माफी मागनी चाहिए। रहुल खुद जब चुनावाते हैं तब कोट के ऊपर जनेव पहलेते हैं। ब्रह्मण बन जाते हैं। अब समय आ गया है कि कॉंग्रेस इस पश्ट करें कि वो किस हिंदुत की तरफ है। बारत जोडने के साथ में जो बयानवाजी आ रही है। उनने ही शुरू की थी बयानवाजी। हिंदु और हिंदुत को परवासित करने की कोशिश की थी राजिस्थान की रेली। उसके बाद मैं उनके जो पाटिल जी थे उन्हें गीता में जिहाद दिखाई दिया। सल्मान खुरसी जी जो थे उन्होंने आतंकी संगठन से इसकी तुल्ला कर दी। अब लगातार जिस तरह से हिंदु सब्द से इन्हें चिड़ है। वही करनाटक के प्रदेश अद्यक्त जो जारकी होली जी है। सतीस जारकी होली उन्हें कह दिया है कि हिंदु तो सब्द गंदा है। मेरी मानिता है कि इसके लिए राहुल गांदी जी को माफी मांगना चाहिए। नोता मिशा ने आमादमी पार्टी के संयोजग केजरी वाल पर निशाना साथ हुए कहा कि पहले केजरी वाल गुलू बंद बात कर खासते रहते थे। अब उन्होंने बंद कर दिया है खासना लेकिन अब पूरी दिल्ली खास रही है। कांग्रेसिएं से अनरोध है कि वहाँ भी जान का खट्रा रहता है। मिश्रा ने कहा बालगाट हॉक फोर्स के जवानों को अवैद असलहा और नक्सली साहित बरामत करने के लिए बधाई अब तक 83 लाख रुपए के इनामी नक्सली या तो मार दिये गए हैं या आत्म समर्पन कराए गए हैं बड़ी सफलता हमें मिली है और इसमें आपको पूरू के भी मैं ध्यान में डालना चाहता हूं कि नक्सलीों की हमने गतवदी मद्यपरदेश में बढ़ने नहीं दिये अभी तक 83 लाख रुपए से ज़्यादा के नक्सली या तो मार दिये गए हिनामी या सरेंडर को होने कर लिए यह एक नई सफलता है उसके लिए बढ़ाई कि आप देख रहे हैं तक लिए